Hello friends, welcome to my channel budding moms nurturing babies. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के टाइम पे हमें कौन से फूड्स नहीं खाने चाहिए और कौन से फूड्स हमें खाने चाहिए, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है जिसका कि लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के टाइम पे हमें कैफ़ीन अधिक मात्रा में नहीं लेना है, जैसे कि चाय और कॉफ़ी। आप कोशिश करिए कि आप दो कप से ज़्यादा ना चाय पिएं ना कॉफ़ी होता है और कैफ़ीन स्टिमुलेंट होते हैं जो कि हमारे ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट को बढ़ाते हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पे हार्ट बर्न और एसिडिटी जैसे इशू होते हैं। तो कैफ़ीन की मात्रा हमें अधिक नहीं लेनी है। नेक्स्ट यहाँ पर है सॉफ्ट और हार्ड ड्रिंक्स। फ्रेंड्स, हमें कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी चाहिए प्रेगनेंसी के टाइम पे। कभी-कभी तो ओके है, बट आप इसको रेगुलर कंज्यूम ना करें क्योंकि जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं ये कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होती हैं और इसमें शुगर और सोडा अधिक मात्रा में होता है जो कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। और साथ में ही हार्ड ड्रिंक्स आपको बिल्कुल नहीं लेना है, चाहे वो बियर हो या वाइन हो। और स्मोकिंग तो बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो प्रेगनेंसी के टाइम पे आप अल्कोहल और स्मोकिंग से दूर रहिए। नेक्स्ट है पाइनएप्पल और कच्चा पपीता। फ्रेंड्स, हमें ये दोनों ही फ्रूट्स नहीं लेने हैं, स्पेशली शुरू के थ्री मंथ्स में, क्योंकि इसमें ब्रोमेलिन होता है जिससे कि यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन होता है और ये सेर्विक्स को सॉफ्ट करता है, जिससे कि अर्ली प्रेगनेंसी के चांसेस होते हैं और जो माँ और बच्चे के लिए दोनों के लिए सही नहीं है। तो आप कच्चा पपीता बिल्कुल भी ना खाएं। और हाँ, पाइनएप्पल अगर आप बाद में लेते हैं तो कभी-कभी आप एक पीस ले सकते हैं, बट इसको एज ए रेगुलर फ्रूट बिल्कुल भी ना खाएं। नेक्स्ट है यहाँ पे जंक फूड्स। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं जंक फूड्स अनहेल्दी होता है और प्रेगनेंसी के टाइम पे हमें हेल्दी डाइट लेनी चाहिए। तो जंक फूड्स आप avoid करें क्योंकि इससे आपको एसिडिटी और हार्ट बर्न जैसे इश्यूज़ होते हैं और ईज़िली डाइजेस्ट भी नहीं होता है ये। नेक्स्ट है कच्चा दूध। तो फ्रेंड्स, आप कच्चा दूध मत पीजिए, इसको दूध को अच्छे से उबाल कर ही लीजिएगा क्योंकि दूध में लिस्टेरिया बैक्टीरिया होता है। तो अगर आप रॉ मिल्क कंज्यूम करते हैं तो वो आपके हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और साथ में मैं कहूँगी कि हमें जो स्प्राउट्स होते हैं वो भी प्रेगनेंसी के टाइम पे रॉ स्प्राउट्स नहीं लेने चाहिए। वैसे तो स्प्राउट्स बहुत हेल्थ के लिए अच्छा होता है, उसमें अधिक मात्रा में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बट इसमें जो बैक्टीरिया होते हैं वो प्रेगनेंसी के टाइम पे आपकी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं। तो अगर आप स्प्राउट्स लेना चाहते हैं आप उसको कुक करके ही लीजिए।
नेक्स्ट हम बात करेंगे नॉनवेज की। तो फ्रेंड्स, अगर आप एग लेते हैं तो एग का आप ऑमलेट बनाएं या फिर अंडा भुजिया बनाएं, उस तरीके से आप एग को लीजिए, पर कच्चा अंडा बिल्कुल भी मत लीजिए। और साथ में ही अगर आप फ़िश या चिकन लेते हैं तो हाफ़ बॉइल्ड या फिर हाफ़ कुक्ड फूड मत लीजिए। नॉनवेज अच्छे से पका होना चाहिए, तभी आप नॉनवेज को खाइए। और जिन फ़िश में अधिक मात्रा में मरकरी होता है वो हमें प्रेगनेंसी के टाइम पे बिल्कुल भी नहीं खाना है। नेक्स्ट हम ऐसे आ, कुछ वेजिटेबल्स की बात करेंगे कि जिसकी वजह से हमें ब्लोटिंग या गैस का इशू होता है, जैसे कि फूल गोभी हो गई, ब्रोकली हो गया या फिर मूली हो गई या मक्का हो गया। ये सारी चीज़ें जो होती हैं हमें इन्हें लेने में कोई दिक्कत नहीं है, बट हमें इनको कितनी मात्रा में लेना है आप उसका ध्यान रखिए। और कोशिश करिए कि रात को सोते वक्त आप ये ना खाएं, बिकॉज़ इनको खाने से शरीर में हमारे ब्लोटिंग और गैस की प्रॉब्लम होने लगती हैं, जिससे हम अनकंफर्टेबल होने लगते हैं। और लास्ट में मैं कहूँगी कि फ्रेंड्स, कोई भी प्रिजर्वेटिव फूड या ऑयली फूड आप ना लें। कोशिश करिए कि आप बहुत कम मात्रा में लें ताकि आपकी जो प्रेगनेंसी है वो स्मूथ रहे। आप हेल्दी डाइट लीजिए और इन सारे प्रिजर्वेटिव foods को और ऑयली foods को avoid करिए, जिससे कि आपके और बच्चे की दोनों की हेल्थ अच्छी बनी रहे। तो आप अच्छा खाना और हेल्दी foods पे ध्यान दीजिए। तो फ्रेंड्स, ये कुछ foods थे जो हमें avoid करने थे प्रेगनेंसी के टाइम पे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, इस पे कमेंट करें और बच्चों और माँ से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल पे बने रहिए। Thank you for watching.